करेंगे सूपर टैट में टीचिंग स्केल हमारा टॉपिक है सिक्षन कोसल यहां से हमेशा दस कोश्चन पता किये जाते हैं और आप भी ये कोश्चन का आंसर खुद से करने की कोशिस करें तो आपको पता हो जाएगा कि आप कहा पर हैं तो पहला कोश्चन है विस्व जल दिवस कम मनाया जाता है तो विस्व जो जल दिवस है वो कम मनाया जाता है तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा 22 मार्च तो कम मनाया जाता है वो 22 मार्च में मनाया जाता है दूसरा कोश्चन है मनुस्य के मुल्यों के विकास में सरवाधिक महतपून है परिवार आर्थिक पक्ष बहुतिक सुविदाएं विदेशी मित्र तो इसका जो उत्तर होगा वो परिवार होगा क्योंकि मनुस्य के मुल्यों का जो विकास होता है वो उसका परिवार में ही होता है तो इसका उत्तर होगा परिवार होगा वैदी कालिन सिक्षा किस जीवन दर्शन पर आधारित थी तो जो वैदी कालिन सिक्षा है तो यह इसका पता कर रहे है यह प्रकर्ति वाद पर आधर्स वाद पर समाज वाद पर या व्यभार वाद पर तो इसका जो उत्तर होगा वो आदर्सवाद होगा मैदी कालिन जो सिक्षा है वो आदर्सवाद पर आधारित है उसके बाद देखिए मंदर्सा मंदर्सा का संबंध है जो मंदर्सा है इसका संबंध किससे होता है इसका जो संबंद होता है वो उच्च सिक्षा से होता है किस से होता है उच्च सिक्षा से जो प्रात्रिक सिक्षा है उसका जो संबंद होता है वो मक्तब से होता है तो ये उच्च सिक्षा जो प्रदान की जाती है ये कहाँ पर दी जाती है ये मंदर्सों में दी जाती है वैदी कालिन सिक्षा का प्रमुक संसकार था तो वैदी कालिन सिक्षा का जो प्रमुक संसकार है वो आप अच्छे से जानते हो वो उपनेयम संसकार है तो इसका जो उत्तर होगा उपनेयम संसकार होगा आप खुछ से भी करके देखो और पता करो ये लगबग पचास कोश्चन है पचास कोश्चन में से आप कितने कोश्चन कर पाते हैं तो उससे क्या है कि आपका confidence बढ़ेगा उसके बाद देखो वुड का आज्या पत्र प्रकासित कब हुआ था वुड जो था उसका आज्या पत्र कब प्रकासित हुआ था तो अठारे सो चववर में हुआ था कब हुआ था अठारे सो चववर में राधा किर्शनन आयोग की संस्तुतियां संबंदिती जो राधा किर्शनन आयोग है उनकी जो संतुतियां है वो किस्से संबंदिती तो वो उच्चि सिक्चा से माद्मिक सिक्चा से प्रात्मिक सिक्चा से तक्निकी सिक्चा से जिसका जो उत्तर होगा वो उच्चि सिक्चा ह तो इसके कौन थे राधा कृष्णन थे उसके बाद देखिए राष्टिय एक ही करण के लिए राष्टिय एकता सम्मिलन ने सिक्षा के कौन कौन से उद्दे से बताए है तो सिक्षा के कौन कौन से उद्दे से बताए है चात्रों को देश के विभिन पहलवों का ग्यान कराना तो ये भी बात सही है बिलकुल करा सकत आप चात्रों को सुतंता प्राप्ति से संबंद इस विशेश बातों से अवगत कराना बिलकुल बताना चाहिए समस्त जातियों, संपरदायों और राज्यों में मेल पैदा करने वाली लिखाई पढ़ाई को प्रोसान देना ये भी बिलकुल ठीक है, उपर यूख सभी, तो इसका जो उत्तर होगा, वो यही होगा सिक्षा को दूई धुर्विये प्रकरिया के रूप में किसने परिवासित किया था तो ये किसने परिवासित किया था, जॉन डी भी ने, इन्होंने तेरी ट्राइपॉलर बताया था तो ये कौन थे, इसके एडम्स है, कौन थे, एडम्स थे, तो इसका जो उत्तर होगा, वो एडम्स होगा मुल्य अंते द्वंद को समाप्त करने की सर्वत्तम विधी कौन सी होती है जो मुल्य अंते द्वंद होते हैं, तो उसकी कौन सी होगी, भासन होगा, भासन से समाप्त नहीं हो सकते विचार मिमरसें भी नहीं समाप सुपते तो वो खिससे होंगे तो यह होंगे इसपस्टी करन से तो इसका जो उत्तर होगा वो इसपस्टी करन होगा आप लोग भी करते रहेे क्यूंकि देखिए कॉम्प्टिशन और फिसिकल एक दिन में तैयार नहीं होते तो इसके चार होते हैं धर्म अर्थ काम मोक्च तो यहां पर कौन सा अलग दिया हुआ है सत्य दिया हुआ है तो इनी चारों से पुरसार्थ मनता है धर्म आर्थ काम वोक्ष तो यह सत्ते नहीं होगा इसमें एमिल किसकी रचना है? है एक्च्वल में जो एमिल है वो किसकी रचना है? that वो रूसो की है और एमिल की साधी एक 收पी नाम की लड्की से करा दी थी ये काल्पनिक घटना है तो ये किसकी है रूसों की है अगस्त कामटे किस देश के दार्सनिक थे तो ये जो थे किस देश के थे ये फ्रांस के थे कहां के थे ये फ्रांस के दार्सनिक थे तो इसका उत्तर फ्रांस होगा इस्कूल और समाज पुस्तक किसने लिखी थी कि ये इस्कूल और समाज जो पुस्तक है ये किसने लिखी किसके दुआरा लिखी गई थी तो ये जो इस्कूल और समाज है ये पुस्तक जो लिखी थी ये डिवी ने लिखी थी किसने जॉन डिवी ने लिखे थी बालक के पिर्थम छे बर्स में मा के घुटने ही उसका विद्यालने है ये कथन किसका है तो ये कथन जो है कमेनियस का है किसका है ये कमेनियस का है कि बालक के पिर्थम छे बर्स में मा के घुटने ही उसका विद्यालने होते हैं तो यह कहा था कमेनियस ने इस्कूल को प्यार का घर किस सिक्षा सास्तिरी ने कहा है इस्कूल को जो प्यार का घर कहा है वो किस सिक्षा सास्तिरी ने कहा है कि जो इस्कूल होते है वो प्यार के घर होते है तो यह कहा है पैस्टोलोजी ने पैस्टोलोजी ने इसको कह गया है उसके बाद देखिए अध्यापक का इस्तान परदे के पीछे किस बाद ने स्विकार किया है अध्यापक जो होता है परदे के पीछे काम करने वाला होता है तो किस ने स्विकार किया है यह प्रकरती बाद ने किया है और इसमें चात्र प्राइमरी होता है अध्यापक सेकंडरी होता है जब कि आदर्स वाद में अध्यापक जो होता है और चात्र सेकंडरी होता है और आदर्स वाद में जो अध्यापक होता है ठीक है तो ये आप से कोशन किया गया है अध्यापक का इस्तान परदे क पीछे किस बाद ने किया है ये प्रिकरती बाद ने किया है यही आपका उत्तर होगा उसके बाद देखो प्रिसनोत्तर विदी किस दार्सनिक की दैन है प्रिसनोत्तर जो विदी है ये किस दार्सनिक की दैन है तो इसका जो उत्तर होगा वो सुकरात होगा प्रिसनोत्तर कितने वर्स के वालकों को दिया जाता है तो ये जो संसकार है कितने वर्स के वालक को दिया जाता है ये आपको पता होने चाहिए वैदिक काली सिक्षा, बहुत काली सिक्षा, मुस्लिम काली सिक्षा तो इसका जो उत्तर होगा, वो आठ वर्स होगा उसके बाद देखो वर्दा में अकिल भारतिय राष्टिय शिक्षा सम्मेलन आयोजित हुआ था तो ये कब हुआ था ये 1837 में हुआ था पिरकर्तिबाद के मुक्य शिक्षन विदी कौनसी है जो पिरकर्तिबादी थे उनकी मलग कौनसी विदी है तो इसका जो उत्तर होगा वो कौनसा होगा करके सीखना, खेल द्वारा सीखना, स्वानु भाव द्वारा सीखना उपरी सभी तो इसका उत्तर कौनसा हो सकता है तो मेरे हिसाब से तो इसका जो उत्तर होगा वो सभी होगा उप्योक्त सभी होंगे डेमोक्रेसी एंड एजूकेशन पुस्तक के लेखा कौन है डेमोक्रेसी जो पुस्तक लिखी थी वो लिखी थी डिवी साब ने किसे ने लिखी थी जॉन डिवी ने लिखी थी तो कुस्तक भी पता कर लेते हैं पीछा टैट में भी पता की गई थी ये अनुचेत 45 में किया गया है और 6-14 साल तक के बच्चों को निसुल्क एवं अनुवारिय सिक्षा प्रदान करने का इसमें प्रावधान है तो उसका जो तर होगा अनुचेत 45 होगा परियावन दिवस कम मनाय जाता है जो परियावन दिवस है वो कम मनाय जाता है तो ये वो कौन है गीजु भाई, महत्मा गांदी, स्वामी विकानंद, सौर पल्ली राधा किर्शनन तो इसका जो उत्तर होगा वो गीजु भाई होगा वो कौन सा होगा गीजु भाई होगा और ये बच्चों के लिए मजेदार और चुटकले भरी कहानिया लिखते थे गीजु भाई, बदेखा, गुजरात के नेने वाले थे सभीदान में किस भाषा को राज भाषा का दर्जा दिया गया है सभीदान में किस भाषा को राज भाषा का दर्जा दिया गया है तो आप बच्चे से जानते हो सिक्षा के तीन दुरूब होते हैं जिसमें एक अध्यापक होता है और दूसरा छात्र होता है और तीसरा पाठ्ठे करम होता है तो ट्राइपोलर मलए इसके तीन दुरूब होते हैं अध्यापक, सिक्षा अध्यापक, छात्र और जो है पाठ्ठे करम इससतरे से पढ़ते रही है आप वैदी कालिन्द गुरुकुल सिख्षा किस जीवन दर्सन पर आधरीत है, पिर करती बात पर, आधर सवात पर, समाज बात पर या वैभर बात पर जो आपका उत्तर होगा ये आपका आदर्सवाद होगा ये कोश्चन अभी मैंने पीछे भी बताया आपको आदर्सवाद होगा इसका उत्तर उसके बाद आगे चलिए आगे देखते हैं राम मूर्ती समीती 1990 क्यों गठित होई राम मूर्ती जो समीती है उसको गठित क्यों ग की समिक्षा करने के लिए आप पर जो उत्तर होगा रामूर्ती समिती क्यों गठीत हुई थी तो राश्चे सिक्षानिती जो 1986 थी उसकी समिक्षा करने के लिए गठीत हुई थी उसके बाद देखिए राधा कृष्णन आयोकी संतुतियां संबन्दित थी तो आप ये कोश्चन दुबारा से हो गया है उच्च सिक्चा से मादिमिक सिक्चा से और आपका प्रात्मिक सिक्चा से और तकनीकी सिक्चा से तो ये राधा कृष्णन आयोग जो है उच्च सिक्चा से है किसे उच्च सिक्चा से वैदिक सिक्चा का प्रमु उपनेयन संसकार होगा बालक का मस्तिस्क कोरी सेलेट की तरह है ये बात किसने कही थी कि जो बालक का मस्तिस्क होता है वो बिल्कुल कोरी सेलेट की तरह होता है ये कहाता रूस होने किसने रूस होने कहाता तो बालक का जो मस्तिस्क है वो कोरी सलेट की तरह होता है मंदर से में सिक्षा का माध्यम क्या था मंदर से होते हैं यहां सिक्षा किस माध्यम से प्रदान की जाती थी तो आपका जो उत्तर होगा वो फार्सी होगा क्या होगा? फार्सी होगा वैदिक कालिन सिक्षा संबन दीत है जो वैदिक कालिन जो सिक्षा है वो किस से संबन दीत है रामायन से, वेदों से, कुरान से, बाइबिल से तो इसका जो उत्तर होगा वो वेदों से होगा किस से? वेदों से होगा kindergarten प्रणाली के जनम दाता कहे जाते हैं तो यह तो आप question के अई बार अलग अलग टैट में हो या सी टैट में तो नहीं टैट में इस तरह की परिक्षाओं में पता किया जाता है तो kindergarten जो प्रणाली के जनम दाता है वो कौन है तो इसका जो उत्तर होगा वो आप अच्छे से जानते हो फ्रोवेल होगा क्या होगा फ्रोवेल होगा पांड़ेचरी में किस माहन सिक्षा सास्तिरी ने आसरम की इस्तापना कीती तो यह आपका उत्तर होगा वो स्री अरविंद गोहस होगा निसुल्क एवम अनवारिये बाल सिक्षा अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ था तो ये राइट टू एजूकेशन जो पारित हुआ था आप अच्छे से जानते हो ये 2009 में हुआ था कब हुआ था 2009 में हुआ था तो यही आपका उत्तर होगा उसके बाद देखे परियाबन सरक्षन अधिनियम कब लागू हुआ तो इसका जो उत्तर होगा वो आपका 1986 होगा तो आपका यही उत्तर इसमें सही होगा उसके बाद देखे बहुत कालीन सिक्षा का प्रमुक उद्देश से था जो बहुत कालीन सिक्षा है उसका प्रमुक उद्देश से क्या है ग्यान अर्जित करना, निर्वान की प्राप्ति, मुल्य विक्सित करना बालिकाओं का सैक्षिक विकास करना तो जो इसका उत्तर होगा वो मैं आपको बताऊँ निर्मान की प्राप्ति होगा सिक्षा में प्रियोजन वाद की जनम दाता है जो एजुकरशन है तो इसमें प्रियोजन वाद की जनम दाता कौन है तो इसका जो उत्तर होगा विलियम जैम्स होगा गीजुबाई बदेका ने बालकों को संग्या दी थी किसकी संग्या दी थी बाल देवो भवे वो बालक को देवता के समान समस्ते थे और अध्याबक जो होता है उसका पुजारी होता है तो गीजुबाई बदेका ने क्या बाल देवो भवे नई सिक्षा निती 1986 में समाज के विभिन वर्गों की सिक्षा में समान सहवा के इताबर बल दिया गया तो अनुसुचित जातियों की सिक्षा, इस्तियों की समान तेहितु सिक्षा, अनुसुचित तता विकलांगों की सिक्षा किसकी सिक्षा? विकलांगों की सिक्षा तो इसका जो उत्तर होगा वो इसका यही होगा कि भई अनुसुचित एवं विकलांगों की सिक्षा होगा, एजुकेशन होगा मुसलिम सिक्षा का उद्देश से था, जो मुसलिम कालिन सिक्षा है इसका क्या उद्देश से था तो इस्तिलाम धर्म का पिर्चार करना बिल्कुल सही है यह सही है आपका बहुती कैस्परिय की प्राप्ति बिल्कुल सब चाहते हैं कि हमें सुख सुविदा सब चैन मिले ज्ञान की प्राप्ति बिल्कुल सही है तो इसका जो उत्तर होगा उप्युक्त सभी होगा तो आगे देखिएगा बिस्मिल्ला संसकार होता है बिस्मिल्ला जो संसकार है वो कब होता है तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा चार वर्स चार महीने चार दिन पर तो बिसमिल्ला संसकार कब होता है जब बच्चा चार बर्स चार महीने और चार दिन का हो जाता है बौध सिक्षा का प्रमुक केंद्र था जो बौध सिक्षा प्रदान की जाती थी वो कहां पर की जाती थी तो यही आपका उत्तर होगा भारत में आदूनिक सिक्षा का जनम दाता किसको कहा जाता है तो भारत में आदूनिक सिक्षा की जो जनम दाता है वो कौन है तो आपका जो उत्तर होगा वो चार्ल्स ग्रांट होगा तो कौन है तो उत्तर है आपका Charles Grant तो इस तरह से आप पढ़ते रहिए आगे देखो आदर्सवाद के अनुसार सिक्षा का केंद्र बिंदू क्या है तो जो आदर्सवाद है उसके अनुसार मनलब सिक्षक पाट्टे करम विद्धाले या सिक्षार्ती तो आपका जो उत्तर होगा देखो इसमें सिक्षक होगा आदर्सवाद में सिक्षक प्राइमेरी होता है बच्चा जो होता है सेक्षक होता है और अध्यापक जो होता है एक माली की तरह होता है जैसे एक माली अपने पौदों को सीचता है बड़ा करता है उसी परकार अध्यापक भी बिलकुल माली के तरही होता है तो इसका उत्तर होगा सिक्षट विवेका नंद ने जन सिक्षा के लिए संस्ता इस्तापित की थी ब्रह्म समाज, आरी समाज, राम कर्स्न विस्न और वेदान्त समाज तो इसका जो उत्तर होगा वो आप अच्छे से जानते हो राम कर्स्न विस्न होगा, क्यूँ? क्योंकि विवेका नंद के गुरुजी थे और इनौने जो जन सिख्चा है उनके नाम से ये काम सुरू कर दिया तो इसका उत्तर होगा राम कर्स्न उसके बाद देखिए टैगोर जी दुआरा रचित पुस्ता कौन सी है तो ये कोशन भी बार बार कही अलग-अलग कॉम्टिशन में पूछा जाता है कि वही कौन कौन सी है तो ये आपका उत्तर होगा गीता अंजली तो इस तरह से हमने अभी आपसे लगबाग पचास कोशन क चर्चा की तो मैं सिर्फ आपसे ये कहूँगा आप लोग लगे रहिए जो लोग लगे रहते हैं काम्याब होते हैं तो ये आज हमारा टॉपिक अथा टीचिंग स्किल तो आप खुद से करके देखिए कितने कोशन आप ठीक कर पा रहे हैं तो जिसको भीया वीडियो अच् बाटरी ये